कंट्रोवर्सी क्वीन rakhi Sawant इन दिनों अपने पति adilkhan को लेकर काफ़ी परेशान है। शादी के बाद अब तक आदिल ने राखी को पूरी तरह से नहीं अपनाया है और ये बात राखी को अंदर ही अंदर परेशान कर रही है। वहीं जब उन्हें इस बात का पता चला कि आदिल का किसी और लड़की के साथ अफेयर चल रहा है तो इससे उनका दिल टूट गया। हालांकि उन्होंने कुछ दिनों तक तो ये सब बर्दाश्त किया, पर आदिल के बढ़ते सितम को देख राखी के सब्र का पहाड़ टूट गया और फिर फाइनली उन्होंने आदिल की गर्लफ्रेंड के नाम का खुलासा करते हुए बताया कि उस लड़की का नाम Tanu है। राखी का मानना है कि Tanu उनके और आदिल के रिश्ते में दरार पैदा कर रही है। तो वहीं राखी के इन आरोपों पर Tanu ने भी अपनी चुप्पी साध रखी थी, लेकिन हाल ही में अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट के जरिए Tanu ने चुप्पी तोड़ी और राखी के आरोपों का दिया मुंहतोड़ जवाब। Tanu ने यहाँ राखी को लिखा है, राखी, मैंने तुम्हें और तुम्हारे फ्रेंड को पहले ही कह दिया था कि मेरा आदिल से कोई लेना देना नहीं है। इतना सब कुछ देखने के बाद मैं आदिल की तरफदारी नहीं करूँगी। यह पति पत्नी का मैटर है, मुझे इसमें मत घसीटो। हालांकि Tanu के इस पोस्ट पर राखी का अब तक कोई जवाब नहीं आया है। आपको बता दें कि राखी ने मीडिया के सामने Tanu को कहा था, शेम ऑन you Tanu, मेरा पति चुरा के कितने दिन रखोगी? तुम्हारी लाइफ टाइम उसके साथ कितने दिन है? Take him, you took it from me. इसके बाद राखी उंगली से अपनी तरफ इशारा करते हुए कहती हैं, उसका हस्बैंड चुराया है तुमने, shame on you Tanu. Rakhi आगे कहती हैं कि वह लड़की Tanu आदिल को इतना भड़काती गई, इतना भड़काती गई कि मेरे और आदिल के बीच हाथापाई हो गई। अपने बचाव में मुझे जो करना था मैंने वो किया। वह लड़की बार बार फ़ोन करके कहती थी, पीटो मारो उसे। वह कहती थी उसको छोड़ो, मेरे पास आओ, मेरे पास BMW car है, इंपीरियल हाइट्स में फ्लैट है। तो ये थे राखी के वो आरोप जो उन्होंने tanu chandel पर लगाए थे। अब देखना ये है कि Tanu के इस जवाब पर राखी का क्या रिएक्शन आता है।
बताते चलें कि आदिल इस वक्त पुलिस हिरासत में है। दरअसल राखी ने उन पर मारपीट का आरोप लगाते हुए 6 फरवरी को मुंबई के ओशीवारा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई थी। इसके बाद 7 फरवरी को आदिल को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया और फिर 8 फरवरी को आदिल को कोर्ट में पेश किया गया। रिपोर्ट की माने तो आदिल को कोर्ट ने 14 दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।